C.P.I.M. के अनुभवी नेता तथा डेली डेशेर कोथा के पूर्वसंपादग गौतम दास ने अखबार के प्रकाशन पर लगाए गए बैन को गैर कानुनी राजनिती प्रेरित और गंतंत्र के विरुद बताया है अखबार पर बैन लगाए जाने से इसे जुड़े दोसों से अधिक कर्मचारियों को आजी वीका की छेतर में परेशानी छेलनी पड़ रही है मीडिया से बाचीत में दास ने कहा कि 60 से 70 के दशक में CPIM का सापताहिक समाचार पत्र था देशेर को था लेकिन बाद में इसे दैनिक समाचार पत्र में तबदिल कर साल 1989 में इसका नाम रखा गया डेली देशेर को था डास ने कहा कि डेली देशेर को था 40 साल पुराना प्रसिद्ध समाचार पत्र है जिसने कई सरकारों को गिरते और उभरते देखा है पंधर अगर सन 1989 में यह पहली बार प्रकाशित हुई थी लेकिन जब से राज़े में बीजेपी आईपी एफटी की सरकार बनी है इस समाचार पत्र को बेन करने की कोशिश की गई और आखिरकार सोंबा की रात को पर्चिम जिला मजिस्ट्रेत संधीप महादमे ने अखबार पर बेन लगाने का आदेश जारी कर दिया मनिपूर को देश का 23 खुले में सौच से मुक्त राज्य खोशित किया गया है कलराश्ट पिता महात्मा गान्धी की देर सोवी जैन्ती के मौके पर मनिपूर की राजपाल डॉक्टर नजमा हैपतुला ने मनिपूर सरकार को बधाई देते हुए प्रदेश के मुख्यमंत्री एन बिरेन सिंग को खुले में सौच मुक्त परमान पत्र प्रदान किया जिससे कि लोग अपने मुबाइल फोन पर समीपर्थी पब्लिक ट्वालेट का पता रगा सकते हैं राजपाल मुख्यमंत्री केबिनेट मंत्रियों और अन्य विधायकों ने भी कलराश्ट पिता महात्मा गान्धी की मूर्थी पर माल्यारपन किया I am full of pride in the declaration of ODF Manipur and handing of the certificate to Honorable Chief Minister I congratulate the Swachata Karahir and the Village Water and Sanitation Committee I am full of pride in the declaration of the नगालन को महात्मा गान्धी जैनती पर देश का 22 वा खुले में 100 मुख्यमंत्राज्य का दर्जा दिया गया जिससे नगालन उत्तरपूर्व में छौथा खुले में 100 मुख्यमंत्री के मंत्री जैकॉप जी मोमी ने उरायकाडमी में की राज्य के चार जीलो के रूरल एरिया को पहले ही खुले में 100 एरिया का दर्जा दिया गया था और बाकि 7 जीलो को भी खुले में 100 मुख्यमंत्री जैकॉप जी मोमी ने कहा कि राज्य में यहां आवाजाई मार्गो और गुनियादी ठाचे के विकास के साथ वातावरन को भी शुद्ध और साफ रखने के बहुत जरूरत हैं जिसके लिए राज को खुले में 100 मुख्यमंत्र करना बहुत ही अहम था The government, the department particularly, we have also appointed Swachagarahis. They will be the caretakers to carry this movement forward, the Swachbarad Abhin movement forward initiated by the Honorable Prime Minister of India in 2014 and as a resultant effect for which we are declaring ODFs team today. इरादे अगर मजबूत हो तो जीवन की कोई भी बाधा मनुश्य को उसके लक्ष तक पहुँचने से नहीं रोग सकती गरीबी की वज़ा से स्कूल की पढ़ाई आधे में छोड़ने पर मजबूर सिक्किम के बिकाल राय नामक लड़के ने ये बात साबित कर दी है बिकाल आज देश का सबसे युवास स्वैम की अभियनता है मंगलवार को सिक्किन सरकार ने बिकाल राय की काम्यापी की कहानी को राज्य के सरकारी स्कूलों के पार्ठिक्रम में शामिल करने का फैसला लिया ताकि बच्चे बिकाल की इस कहानी को पढ़कर हजार बाधाओं के बावदू अपने करियर पर ध्यान के इंडिट कर सके बिकाल ने कई इजाद किये हैं और वो अपने गाउं का इलेक्ट्रोनिक रिपेरर बन गया है बिकाल ने एक हाइड्रो पावर जेनेरेटर इजाद किया है जो की 2.3 वोल्ट उर्जा उतपार्ण करता है जिससे 3 बल्ब जलाए जा सकते हैं और एक साथ 4 मुबाइल फोन चार्ज किये जा सकते हैं उसने सिरिंज, ड्रिक पाइप, प्लास्टिक और टायर के इस्तिमाल से दो उत्खनक मॉडल डिजाइन किये हैं जिसमें लाइट, पावर स्टेरिंग और एफम स्टेशन भी इंस्टॉल है लेकिन विकाल को साल 2015 में बनाई गई सेमी इको फ्रेंली इलेक्ट्रोनिक कार ने प्रसिद्धी दिलाई है विकाल की इलेक्ट्रोनिक कार में दो अलग-अलग इंजिन है एक internal combustion engine और दूसरा secondary engineering जो की backup के लिए है इस कार की अधिकतम रफ्तार 60 km प्रती घंटा है विकाल के आविशकारों से खुशो कर प्रदेश के मुखे मंतरी पवन चामलिंग ने विकाल की आगे की बढ़ाई के लिए उसके आर्थिक मदद करने की खोशना की जिसके बाद विकाल ने पुर्गी सिकीन के बरडांग स्थिद Advanced Technical Training Center में दाखिला ले लिया में था और घर में था पड़ाई भी नहीं करता था और मैंने डिसिज़न किया आउल ट्राइव वन फोस इन माई लाइफ तो जैसा भी एक वाट ट्राइब करेंगे चांच मिला तो ठीक है नहीं मिला तो जाब करेंगे वह स्वास के बनाया और इधर का स्टेट और् सकते हैं